अब हम ये देख रहे हैं कि what are the policy recommendations of ECE in Pakistan. जैसा मैंने अर्ज़ किया, अब तक बहुत सी जितनी पॉलिसीज़ 1947 से लेकर डिफरेंट पॉलिसीज़ चलती आ रही हैं, उनमें भी कुछ की कंसिडरेशंस ऐसी हैं जो अर्ली चाइल्डहुड के ऊपर फोकस करती हैं। मिसाल के तौर पर सबसे पहली बात तो ये कही गई कि अर्ली एजुकेशन जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। हर बच्चे का पूरे पाकिस्तान के अंदर आईनी तौर पर हक है कि वो तालीम हासिल करे। और फिर ये कि जो हमारी एक पहले जो हमारी पॉलिसीज़ अब तक आती रही हैं उसमें नेशनल टास्क फोर्स पहले भी बनी और बाद में भी इसके ऊपर काम किया गया कि भाई ऐसे लोगों को इकट्ठा किया जाए जो एक्सपर्ट्स हैं तालीम के और ख़ास तौर पे अर्ली चाइल्डहुड के, कि वो बात करें कि पाकिस्तान के अंदर हम छोटे बच्चों की तरबियत कैसे बेहतर कर सकते हैं और क्वालिटी ऑफ एजुकेशन किस तरह से बेहतर हो सकती है। तो फिर utilizing recent research in early years for learning and play based learning, ये भी कहा गया कि पूरी दुनिया के अंदर छोटे बच्चों की तालीम के ऊपर मुख्तलिफ रिसर्च स्टडीज़ की गई हैं और ये देखा गया है कि बच्चे कैसे बेहतर तरीके से सीखते हैं, जिनमें से एक बड़ी नुमाया रिसर्च जो है वो ब्रेन बेस्ड लर्निंग की है कि पहले ये होता था कि हमारे पास डिफरेंट लर्निंग थेरीज थी, जैसे पियाजे की लर्निंग थेरी है, विदोस्की की है, हमारे पास पावलव की थेरीज थी, लेकिन दर हकीकत हम ये देखना चाह रहे हैं कि लर्निंग को बेहतर बनाने के लिए ऐसी कौन सी नई स्ट्रैटेजीज आई हैं, जो नई रिसर्च आई है, उसको भी दायरा अमल में लाया जाए। और एक तो वो है प्ले बेस्ड लर्निंग। हमने बहुत बच्चों को पाबंद कर लिया, बहुत क्लासेस के अंदर करिकुलम उनके ऊपर थोप लिया, बहुत चीज़ें हमने उनको एनफोर्स कर ली, लेकिन हम ये भूल गए कि एक छोटे बच्चे का बुनियादी हक खेल है। खेल वो एक्सपीरियंस है। सबसे पहली खेल की चीज़ यह है कि वो फ्रीडम रखता है, मतलब खेल में कोई पाबंदी नहीं है, बच्चा जहाँ चाहे जैसे चाहे मूव करे, जो हरकत करना चाहे वो करे, जिस चीज़ से इंटरेक्ट करना चाहे, जो उसको इंटरेस्ट दे उससे करे। आपने देखा होगा कि कभी बच्चे बहुत अच्छे से अच्छे खिलौने को भी दो मिनट में एक तरफ कर देते हैं और कभी वो मामूली सी छोटी सी घर की चीज़ों को काफ़ी काफ़ी देर तक उनके साथ वो मशगूल रहते हैं। तो ये बच्चे का जो कुदरती दिलचस्पी या इंटरेस्ट है उसको मेंटेन करने का एक तरीका है कि उसको खेल के लिए आज़ाद छोड़ दिया जाए। और फिर अगला हमारा पॉइंट है इंक्लूसिव एजुकेशन, यानी तालीम हर शख्स के लिए मुख्तलिफ है, हम उनको एक ही लाठी से हाँक नहीं सकते। आप देखिए कि जो बच्चे ज़हनी तौर पर कुछ कमज़ोर हैं उनको सिंपल से कॉम्प्लेक्स की तरफ ले जाया जाना चाहिए। जो बच्चे रिमोट एरिया से ताल्लुक़ रखते हैं।
उनके जैसे उनकी उस वक़्त ज़हनी नशो नुमा हो उसके मुताबिक उनको सिलेबस जो है वो दिया जाए। और फिर आखिर में मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन, अब देखिए मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन में भी बहुत ज़्यादा बहस तमाशा हुआ है। वो इस तरह से कि भाई आपने इंग्लिश पढ़ानी है, उर्दू पढ़ानी है या मदर टंग पढ़ानी है, लेकिन पूरी दुनिया में रिसर्च ये कहती है कि बच्चे अपनी मादरी ज़बान में सबसे अच्छा सीखते हैं, क्योंकि जब वो पैदा होते हैं तो सबसे पहले उन्होंने अपनी मादरी ज़बान ही सुनी होती है। तो क्यों ना मादरी ज़बान को भी उसकी तालीम का हिस्सा बनाया जाए, जहां हम उसको नेशनल लैंग्वेज पढ़ा रहे होंगे, इंटरनेशनल लैंग्वेज पढ़ा रहे होंगे, तो क्यों ना हम उसको उसकी मादरी ज़बान भी पढ़ाएं। अब दूसरा ये जो पहलू जैसे हम पहले भी ज़िक्र करते आए हैं, ये सारी चीज़ों को बनज़र खैर देखने के लिए, इस पर भरपूर तवज्जो देने के लिए कि बच्चों को कब किस तरह का करिकुलम चाहिए, हमें रिक्रूटमेंट पे और जो बच्चों के असातिज़ा हैं उनकी तरबियत पे भी बराबर का बराबर की तवज्जो देना है। तो ऐसी सूरत में जो हमारे प्री सर्विस टीचर्स हैं, जैसे बीएड ऑनर्स के हो गए या बीएस के हो गए, इसी तरह जो हमारे इन सर्विस टीचर्स हैं, प्राइमरी लेवल है, एलिमेंट्री लेवल है, सेकेंडरी लेवल है, इन सब के ऊपर भी हमें तवज्जो देना है। लेकिन ख़ास तौर पे जो प्री सर्विस टीचिंग कैडर है, जो अब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान दो साल ECE का प्रोग्राम ऑफ़र करती है, उन असातिज़ा को ख़ास तौर पे ECE के लिए तैयार किया जाए। और फिर सिर्फ तैयार ही ना किया जाए बल्कि स्कूल भी उनको सपोर्ट करें। सपोर्ट उनको उन जगहों के लिए किया जाए, उसमें जो इक्विपमेंट इस्तेमाल होती है उस पर किया जाए, और फिर उन असातिज़ा को भी एकेडमिक फ्रीडम दी जाए ताकि वो आज़ादी के साथ उन बच्चों को बेहतरीन एनवायरनमेंट जो है वो फ़राहम कर सकें। अगर वहाँ पे उनको बहुत ज़्यादा कंट्रोल किया जाएगा तो वो भी अपनी छोटी छोटी चीज़ों को लागू नहीं कर सकते। तो एकेडमिक फ्रीडम वहाँ भी हमें चाहिए। उसके बाद इम्प्लीमेंटेशन मैकेनिज़्म है कि अगर आपने ECE को इम्प्लीमेंट कर लिया है तो फिर आपको इसकी प्रॉपर मॉनिटरिंग करनी है। मॉनिटरिंग का मतलब ये नहीं भाई आपने ये क्यों कर दिया, कैसे कर दिया, बल्कि ये देखना कि कहाँ पर उनको आपकी ज़रूरत है, वहाँ उनको मज़ीद मदद फ़राहम करना।